Welcome to lecture of information security. इस lecture में हम टाइप्स ऑफ operation देखेंगे। टाइप ऑफ operation से यहाँ पे क्या मुराद है कि जब हम प्लेन टेक्स्ट को cipher टेक्स्ट में कन्वर्ट करते हैं तो वो cipher टेक्स्ट में कन्वर्ट होने के लिए कौन-कौन से operation उस पर हो सकते हैं, यानी प्लेन टेक्स्ट को cipher टेक्स्ट में किन मेथड से कन्वर्ट किया जाता है, हम उनको टाइप ऑफ operation कहते हैं। यानी जिस तरह यहाँ पे लिखा हुआ है type of operation use for transforming plain text into cipher text. क्या प्लेन टेक्स्ट यानी जो रीडेबल टेक्स्ट होता है उसको cipher टेक्स्ट, cipher टेक्स्ट का मतलब जो कि एक नॉन मीनिंगफुल सा टेक्स्ट होता है, उसमें कन्वर्ट किस तरह से कर सकते हैं, कौन कौन सी टेक्निक यूज कर सकते हैं, कौन से मेथड यूज कर सकते हैं, वो हम देखेंगे। तो सबसे पहले Substitution. Substitution का क्या मतलब, हम ये कहना चाह रहे हैं कि हम प्लेन टेक्स्ट को cipher टेक्स्ट में कन्वर्ट कर सकते हैं by using some substitution method. अब Substitution का क्या मतलब होता है? Substitution का मतलब ये होता है कि हमारा जो कोई प्लेन टेक्स्ट में जो भी कोई अल्फाबेट या करेक्टर होता है वो किसी दूसरे करेक्टर के साथ चेंज हो जाता है, इसको कहते हैं सब्सटीट्यूट करना। मसलन मैं कहता हूं हमारा एक प्लेन टेक्स्ट है, फॉर एग्जांपल मैं एक वर्ड ले लेता हूं हेलो, ठीक है, ये H E double L O hello, एक हमारे पास प्लेन टेक्स्ट है। प्लेन क्यों? क्योंकि एक मीनिंगफुल वर्ड है, हमने cipher टेक्स्ट बनाना है। Substitution मेथड क्या करता है, इस एच को किसी और के साथ रिप्लेस कर देगा, सब्सटीट्यूट होगा। इसका मतलब एच को उसने एफ के साथ चेंज कर दिया, जो ई है ई को जे के साथ चेंज कर दिया, ठीक है, एल को के के साथ चेंज कर दिया, दोबारा एल आया इसको फॉर एग्जांपल एम के साथ चेंज कर दिया, ओ को पी के साथ चेंज कर दिया। तो ये इस चीज को हम बोलते हैं सब्सटीट्यूट। तो Substitution मेथड के अंदर ये होता है कि हमारे प्लेन टेक्स्ट में जो भी करेक्टर अल्फाबेट्स होते हैं उनको किसी दूसरे करेक्टर या अल्फाबेट के साथ रिप्लेस कर दिया जाता है, तो इसको कहते हैं Substitution मेथड। हम जब इंक्रिप्शन करते हैं तो इंक्रिप्शन के मुख्तलिफ टेक्निक है। इंक्रिप्शन हम टेक्स्ट की, प्लेन टेक्स्ट की जो इंक्रिप्शन करते हैं वो बाय Substitution भी कर सकते हैं, और ज्यादातर Substitution वाली टेक्निक भी काफी यूज होती है। अगर आप इसको थ्योरेटिकली देखें तो यहां पे भी ये लिखा है Substitution क्या है, in which each element in the plain text, जिस तरह ये मैंने बताया था ना, एच है, ई है, एल है, फिर एल है, ओ है, ये एलिमेंट है। वो कहते हैं each element in plain text, bit, letter, group of bits और लेटर्स। यानी अब हमारे पास ये क्या है, लेटर्स हैं, कुछ लेटर्स भी हो सकते हैं, नंबर ऑफ बिट्स भी हो सकते हैं, जो भी चीज होगी हमारे पास is mapped into another element. तो हमने भी यही दिखाया कि देखिए एच एफ में मैप हो गया, ई जे में, एल के में, और लाजमी नहीं कि एच ने हमेशा एफ में ही होना है। हम जो भी टेक्निक यूज करेंगे Substitution वाली, उसके मुताबिक ये जो है वो मैप हो जाएंगे एलिमेंट। उसके बाद यहां पे लिखा हुआ है it can be mono alphabetic और poly alphabetic. अब इस चीज का क्या मतलब है mono alphabetic और poly alphabetic? Mono alphabetic का मतलब है मसलन हमारे पास एक मैं कहता हूं प्लेन टेक्स्ट है, यहां पे मैं लिखता हूं गुड, ठीक है, G double O D good. हमने इसका साइफर टेक्स्ट बनाना है। सपोज करें जो हम टेक्निक यूज कर रहे हैं उसमें जी फॉर एग्जांपल कन्वर्ट हो गया डी में, ये ओ आया, ओ कन्वर्ट हो गया ए में, दोबारा ओ आया, ओ फिर कन्वर्ट हो गया ए में, और ये डी आया, डी कन्वर्ट हो गया एच में। तो ये जो mono alphabetic technique है, mono alphabetic substitution से मुराद ये है कि जब हमारे पास कोई अल्फाबेट आता है या कोई सेम करेक्टर आता है तो वो हमेशा सेम एलिमेंट में ही अगर मैप होगा तो हम उसको कहते हैं कि mono alphabetic अप्रोच है। जिस तरह आप यहां पे देख सकते हैं, ओ पहली दफा आया ना, जी डबल ओ डी का ओ आया, वो ओ ए में कन्वर्ट हो गया, दोबारा ओ आया, वो फिर ए में कन्वर्ट हो गया। तो ये चीज हमारी क्या कहलाती है, ये चीज कहलाती है mono alphabetic. और poly alphabetic इसका ऑपोजिट है। poly alphabetic का मतलब है कि हर एलिमेंट जो है वो किसी दूसरे एलिमेंट में मैप होगा। मसलन ओ फर्स्ट टाइम आया वो ए में मैप हो गया, नेक्स्ट टाइम ओ आया तो वो शायद बी में मैप हो जाए, शायद उस ओ को सी से रिप्लेस कर दिया जाए। ये टेक्निक poly alphabetic कहलाती है। हमारे पास ये दोनों टेक्निक्स हैं प्रैक्टिकली, और हम इनको अगले आने वाले lecture में विद एग्जाम्पल भी देखेंगे कि mono alphabetic कैसे काम करती है और poly alphabetic. Mono alphabetic में ये हो जाता है कि हमारे पास सिक्योरिटी कुछ कम हो जाती है। मसलन इंग्लिश लैंग्वेज में सबसे ज्यादा यूज होने वाला अल्फाबेट है ई। अब हम कोई साइफर टेक्स्ट देख रहे हैं, उसमें एक वर्ड बार बार आ रहा है, मसलन ए का वर्ड बार बार आ रहा है साइफर टेक्स्ट के अंदर, तो वहां से हमें गेस मिल सकता है कि जो सबसे ज्यादा वर्ड आ रहा है ये ई के साथ कन्वर्ट हुआ होगा, ई की जगह पे ये होगा। तो एक गेसिंग थोड़ी सी आसान हो जाती है उसके अंदर, और हमारा जो आप कह लें कि उसका जो साइफर टेक्स्ट होता है उसका एनालिसिस थोड़ा इजी हो जाता है। तो दोनों टेक्निक्स हैं ये। अब डिफरेंस इनमें आप समझ गए होंगे। mono alphabetic का मतलब है हमारा हर करेक्टर एक डिफरेंट करेक्टर, हर करेक्टर अगर रिपीट हो रहा है, रेपिटेटिव करेक्टर है, मसलन ए दो दफा आ रहा है प्लेन टेक्स्ट में, तो वो दोनों दफा ए जिससे एक दफा रिप्लेस हुआ है सेकंड टाइम भी उसी से रिप्लेस होगा। लेकिन poly alphabetic में अगर प्लेन टेक्स्ट में ए दो दफा आ रहा है तो फर्स्ट टाइम ए जिससे रिप्लेस हुआ है सेकंड टाइम उससे नहीं होगा, किसी और अल्फाबेट से या किसी और करेक्टर से वो रिप्लेस हो जाएगा। नेक्स्ट आ जाती है Transposition. Transposition technique क्या है? प्लेन टेक्स्ट को साइफर टेक्स्ट में Transposition के थ्रू कन्वर्ट करना, ये क्या है? इसमें सिर्फ हम अल्फाबेट की सीक्वेंस चेंज करते हैं, ठीक है। मसलन मैं आपको कहता हूं यही एक टेक्स्ट ले लेते हैं, hello, H E double L O. Transposition का मतलब हम कोई ऐसी टेक्निक यूज करेंगे कि वो इसको मैप नहीं करेगा, एलिमेंट को सीक्वेंस चेंज कर देगा। अब ये हेलो है ना, अब देखें मैं अगर इसको इस तरह से लिख दूं, ओ पहले आ जाए, फिर मैं एल, फिर ई, फिर एल और एच। अब देखें मैंने सिर्फ सीक्वेंस चेंज की, अल्फाबेट वही है H E double L O वाले, ये देखें एच भी है, ई भी है, दो दफा एल भी है, ओ भी है। इसको कहते हैं Transposition, यानी हम सिर्फ उसकी पोजीशन चेंज कर देते हैं, जो हमारे पास प्लेन टेक्स्ट होता है उसके अल्फाबेट की पोजीशन चेंज कर देते हैं। लेकिन पोजीशन चेंज कैसे होगी, कुछ रूल एंड रेगुलेशन के तहत होगी, यानी हम जो भी टेक्निक यूज कर रहे होंगे Transposition की, उसके कुछ अपने रूल्स होंगे कि किस तरह से इसको ट्रांसपोज करना है। तो इसकी भी हम एक एग्जाम्पल करेंगे अपने आने वाले lecture में। लास्ट पे है प्रोडक्ट। ये जो प्रोडक्ट operation है, हमारे जो लेटेस्ट एल्गोरिदम्स हैं इंक्रिप्शन के, यानी ऐसे एल्गोरिदम जो प्लेन टेक्स्ट को cipher टेक्स्ट में कन्वर्ट करते हैं, वो ये वाली टेक्निक यूज करते हैं, प्रोडक्ट वाली। इसके अंदर क्या होता है, इसमें हम Substitution और Transposition ये दोनों मेथड्स को कंबाइन करके यूज करते हैं। जिस तरह यहां पे लिखा हुआ है involve multiple stages of substitution and transposition, यानी इन दोनों का मिक्सचर है, Substitution और Transposition का मिक्सचर है प्रोडक्ट। अगर मैं आपसे इनकी एग्जाम्पल की बात करूं तो Substitution मेथड जिस तरह हमारे पास आ, हम कह सकते हैं आर ओ टी थर्टीन, ये एक बेसिक अर्लियर टेक्निक थी इंक्रिप्शन की, बिल्कुल सिंपल सी, तो वो Substitution मेथड को यूज करती है। और जिस तरह हमारे पास विजीनियर cipher हो गया, प्ले फेयर हो गया, ये सारी Substitution techniques हैं। Transposition की बात करूं तो हमारे पास एक टेक्निक है जिसको हम रेल फेंस बोलते हैं, एक कॉलमनार है। तो ये सारी जो टेक्निक्स हैं ये Transposition हो सकती हैं, यानी ये जो मैंने लास्ट टू आपको बताई, जिस तरह रेल फेंस हो गया, और प्रोडक्ट हमारे लेटेस्ट एल्गोरिदम जिस तरह ए ई एस हो गया, डी ई एस हो गया, वो सारे ये प्रोडक्ट वाला मेथड यूज करते हैं। तो ये बेसिक टाइप ऑफ operation थे। यानी अगर हम समराइज करें इस lecture को, तो हमने इस lecture में ये कन्वर्ट ये कवर किया कि जब हम प्लेन टेक्स्ट को cipher टेक्स्ट के अंदर कन्वर्ट कर रहे होते हैं तो हम किस तरह से कन्वर्ट कर सकते हैं। हम Substitution वाली टेक्निक भी यूज कर सकते हैं, Transposition वाली भी कर सकते हैं, प्रोडक्ट वाली भी कर सकते हैं। इन तीनों के अंदर क्या डिफरेंस है उसको हमने विद एग्जाम्पल इस lecture में समझा। Thank you.